हेलो दोस्तों, once again welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ एक gardenvlog शेयर कर रही हूँ जिसमें मुझे ढेरों सारे succulents प्लांट की कटिंग लगानी है और इतने सारे succulents हैं कि मैं कहाँ लगाऊँ और कैसे इनको मैनेज करूँ, मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। इतने सारे पौधे मेरे पास अब इस टाइम हो गए हैं succulents के कि लगाना मुश्किल है। तो लास्ट में आपके साथ ढेरों सारे प्लांट ऐसे भी मैं दिखाऊंगी जिनको मैं बिल्कुल भी नहीं लगा सकती हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये सारे succulents की कटिंग मुझे आज करने की क्यों ज़रूरत पड़ गई। ये देखिए प्लांट की कंडीशन देख लीजिए। अगर आपकी प्लांट भी कुछ इस तरीके से हो रही कि ऊपर काफ़ी सुंदर है, लेकिन जब हम नीचे की तरफ देखते हैं तो इनकी पत्तियाँ पूरी तरीके से सूख गई है। तो इस कंडीशन में आपको भी यही काम दिसंबर में ज़रूर कर लेना है। ये देखिए प्लांट में एरियल रूट आप देख सकते हैं कितने हेल्दी है और सामने के प्लांट काफ़ी खूबसूरत है, लेकिन पीछे एक भी इनके लीव्स नहीं है। तो इस कंडीशन में आपको प्लांट की फटाफट कटिंग करनी है। अगर आप इस टाइम ये काम नहीं करेंगे तो आपका प्लांट नेक्स्ट सीजन तक बिल्कुल भी सेफ नहीं रहेगा। इस टाइम अगर कटिंग से आप इन पौधों को लगाएंगे, जैसे जैसे मैं वीडियो में अभी आपके साथ शेयर करती रहूँगी, एकदम आसान तरीका जिससे हर कोई इन पौधों को कटिंग से लगाकर टेन टू ट्वेल्व डेज़ में इन पौधों को ग्रो कर सकते हैं फिर से। और जो कटिंग हम करते हैं जहाँ से, वहाँ से भी बहुत सारे बेबी प्लांट भी ग्रो हो जाते हैं। ये देखिए कटिंग से पहले ही बेबी प्लांट ग्रो हो गए। तो मैंने सोचा कि पहले मैं इनको कटिंग कर लेती हूँ, उसके बाद मैं लगाती हूँ। तो ढेरों सारे पौधे हैं, तो आपके साथ बातें करते करते मैं सारे पौधों की कटिंग कर लेती हूँ। और जब भी हम कटिंग करते हैं, कटिंग में पानी बिल्कुल ना लगना चाहिए, इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखें, क्योंकि आप सभी को पता होगा कि succulents जो है वो पानी को स्टोर करके रखता है अपनी लीव्स और स्टेम में। तो जब हम कटिंग करते हैं, अगर कटिंग के पार्ट्स में थोड़ी सी भी पानी टच हो जाता है तो जल्दी वो कटिंग से ख़राब भी हो जाते हैं और हमारा रिज़ल्ट भी बिल्कुल भी नहीं निकलता, तो हम निराश हो जाते हैं। तो ये एक छोटी सी टिप्स है, इसे फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और जब भी कटिंग को आप लगाएं, नीचे की जितनी भी एक्स्ट्रा लीव्स हैं सबको रिमूव ज़रूर करें। इसके बाद का जो हमारा काम है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट काम है, वो होती है हमारी सॉइल मिक्स तैयार करना। बहुत लोग कमेंट्स में मेरे से पूछते हैं कि सॉइल कैसे तैयार करें हम। तो आज जो ये सॉइल शेयर कर रही हूँ, ये हम सिंगल लीव्स को ग्रो करने के लिए भी करते हैं और succulents को रिपोर्टिंग करने के लिए भी और कटिंग को लगाने के लिए भी। तो यहाँ पर मैंने ये सूखे हुए काउडंग लिया है। इसी के साथ आप रिवर सैंड का यूज़ करें। रिवर सैंड बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है succulents की सॉइल में ऐड करना। तो जब भी आप रिवर सैंड ले, एकदम फिनिशिंग वाली ना ले, थोड़ी सी कंकड़ वाली होनी चाहिए, जैसे ये सामने आप देख रहे हैं।
साथ ही आप नॉर्मल गार्डन सॉइल का यूज़ ज़रूर करें। ये मेरा नॉर्मल गार्डन सॉइल है, इसमें मैंने थोड़ा सा कोकोपीट भी मिक्स किया है। अगर कोकोपीट है आपके पास तो आप मिक्स कर सकते हैं, अगर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। succulents के लिए अधिकतर लोग ऑनलाइन इनकी सॉइल को परचेज़ करते हैं तो वो काफ़ी महंगा भी पड़ता है। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि succulents के लिए आप इसी तरीके से सॉइल का इस्तेमाल करें। अगर आपके पास सैंड है और कोकोपीट भी नहीं हो रहा है तो नॉर्मल गार्डन सॉइल तो हर किसी के पास होता है, उसमें थोड़ा सा राइस हस्क का अगर यूज़ किया और अगर नहीं भी किया तो भी कटिंग को आप आराम से लगाकर उन कटिंगों को दस से पंद्रह दिन में आप ग्रो भी कर सकते हैं। तो आपसे बातें करते करते मैंने सॉइल मिक्स तैयार भी कर लिया है। इसी के साथ जब भी आप कटिंग्स को लगाएं तो छोटे पॉट का यूज़ करें, क्योंकि succulents के लिए ज़्यादा बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इनके रूट्स काफ़ी हल्के होते हैं। तो मैंने ये सीमेंट का पॉट लिया है और इसमें ठीकरी से मैंने ड्रेनेज होल को बंद कर दिया है। तो इस बात का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होती है। अब मैं सॉइल से थोड़ा सा कवर कर रही हूँ। आपका पॉट कितना बड़ा है उस अकॉर्डिंग आप पहले थोड़ा सा सॉइल रख दीजिए, उसके बाद कटिंग्स को लगाइए। कटिंग से तो मेरे पास अभी फ़िलहाल इतने सारे हो गए कि मैं शायद सारे कटिंग्स को ना लगा पाऊँ, क्योंकि पॉट इतने नहीं है जितने कटिंग्स और एक्स्ट्रा लीव्स निकल गए। तो चलिए देखते हैं कि कितने कटिंग्स हम लगा सकते हैं। तो जब भी कटिंग्स लगाएं ऐसे डायरेक्ट कटिंग्स को मिट्टी में ना लगाएं। पहले आप किसी भी छोटे से टूल से या डंडे से आप थोड़े से ड्रेनेज होल बना लीजिए। उसके बाद कटिंग्स को हल्के हल्के हाथों से मिट्टी में दबाएं, क्योंकि इनकी जो स्टेम होती है काफ़ी हल्की होती है और सॉफ्ट होती है। थोड़ा सा भी क्रैक हो जाए तो वो टूटने के चांस रहते हैं और डैमेज हो जाते हैं तो रूट से निकलने में भी थोड़ी सी दिक्कत होती है। तो इन छोटी छोटी बातों को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और जब भी मैं लगा रही हूँ नीचे की एक्स्ट्रा लीव्स को रिमूव कर रही हूँ, देखिए तो मेरी ये कटिंग लगने के बाद देखिए पॉट दिखने में कुछ इस तरीके से लगता है। तो जब लगी लगी से हो जाते हैं succulent से तो अच्छे नहीं लगते, दोबारा से कटिंग से लगाए तो काफ़ी सुंदर लगते हैं। इसी के साथ ये देखिए सारे एक्स्ट्रा लीव्स जो बहुत ही हेल्दी है, अभी इनको अगर ग्रो करेंगे तो बहुत जल्दी ग्रो हो जाएंगे। साथ ही ये एक पॉट लेके आई हूँ, देखिए इसमें भी सेम यही कंडीशन है। तो ऐसे सुंदर लगते हैं या कटिंग से लगाने के बाद छोटे छोटे से पौधे अच्छे लगते हैं, आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। इस पॉट में मैं एक प्लांट लगाऊंगी जो बहुत ही लकी है और मैंने उसे कटिंग से ग्रो किया, लेकिन सॉइल में ये यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि काफ़ी गीली सॉइल है ये। तो ये देखिए ये है मेरा प्लांट है जिसे क्रेसुला ओवेटा कहते हैं, जिसे मैंने कटिंग के थ्रू एक छोटे से डिस्पोजल में ग्रो किया है, देखिए। और काफ़ी अच्छी मेरी प्लांट की ग्रोथ हो रही है। और इस टाइम अगर किसी भी succulents को आप कटिंग से ग्रो कर रहे हैं या डिस्पोजल में रख रहे हैं तो उनको आप रिपोर्ट ज़रूर कीजिए, क्योंकि इस टाइम इनकी बहुत अच्छी ग्रोइंग टाइम होती है, अच्छी सॉइल और स्पेस अच्छा मिल जाता है, तो ये प्लांट इसी तीन महीने में काफ़ी बड़ा हो जाता है। तो प्लांट को धीरे धीरे डिस्पोजल से निकाल के मैं इसे पॉट में लगा के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो इसे मैंने पॉट में लगा दिया है और देखिए पॉट में लगने के बाद ये कितना प्यारा लग रहा है। जैसे कि मैंने कहा था कि succulents के लिए हमें ज़्यादा बड़े पॉट की ज़रूरत नहीं होती है, तो ये पाँच इंच के पॉट में मैंने इसे लगा दिया है और दिखने में काफ़ी प्यारा लग रहा है। इसी के साथ ही यहाँ पर देखिए एक succulents है जो ऊपर से कितना प्यारा लग रहा है, देखिए, और नीचे देखिए कितना लैगी सा, और नीचे के एक भी इसका लीव्स नहीं है। और छोटी सी तीन इंच के प्लास्टिक के गमले में, वो भी लास्ट ईयर मैंने कटिंग से इसे ग्रो किया था, तो कटिंग तो इसकी ग्रो हो गई थी और आसपास देखिए दो से तीन प्लांट भी ग्रो हो गए इसके बेबी प्लांट। तो इस टाइम हमें इस पौधे को फटाफट कुछ भी ना देरी करते हुए इसे हमें निकालना है, इस मिट्टी से निकाल के इसे कटिंग से दोबारा हमें तैयार करना है। तो ये कटिंग थोड़ी सी लंबी हो गई मुझे लग रहा है, तो नीचे से और थोड़ा सा कट करके तब इस पौधे को लगा देती हूँ। Succulents को जब हम कटिंग से दोबारा से लगाते हैं, succulents हर टाइम छोटे छोटे ही अच्छे लगते, ज़्यादा लैगी succulents बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। और इस टाइम हम अगर लगा रहे तो कोई भी succulents हमारे ख़राब नहीं होंगे, जो आगे काम मैं बताऊंगी उन टिप्स को अगर आपने फॉलो किया तो। अगेन देखिए कितने सारे succulents आ गए हैं, तो इनको लगाते लगाते कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स आपके साथ शेयर कर देती हूँ। तो जब भी आप कटिंग्स को लगाएं तो कटिंग्स को आप धूप में रख सकते हैं, डायरेक्ट सनलाइट में भी, लेकिन कटिंग में आप पानी एक से दो दिन तक बिल्कुल भी ना दें। उसके बाद अगर आप पानी दे रहे हैं तो कटिंग्स में स्प्रे करके पानी देना सबसे अच्छा रहता है। नमी हल्की सी बनी रहे लेकिन मिट्टी में ज़्यादा नमी ना रहे। अगर आपके वहाँ बहुत ज़्यादा कोहरा है, धूप बिल्कुल भी नहीं निकल रही है, तो दूसरे तीसरे दिन भी आप पानी ना दें। बिना पानी के एक हफ्ते कटिंग बहुत आराम से चलते हैं, क्योंकि आपको पता है succulents के स्टेम और लीव्स में पानी स्टोर रहता है, तो वो बिना पानी के कई हफ्तों तक भी अच्छे से चलते हैं। इतने सारे कटिंग्स लगाने के बाद मुझे दो सोन पापड़ी के डब्बे की फिर ज़रूरत पड़ गई और इसमें मैंने सॉइल भी भर दिया है इन सारे हेल्दी लीव्स को लगाने के लिए। देखिए कितने सारे हैं, अनगिनत, कम से कम सौ से दो सौ होंगे यहाँ पर लीव्स। ये देखिए कितने अच्छी अच्छी वैरायटी के और कितने हेल्दी हैं सारे। तो जितने भी हो सकेंगे उतने मैं लगाऊंगी और सारे कटिंग्स और ये सारे लीव्स को मुझे ऐसे ही रखना पड़ेगा शायद।
तो चलिए लीव्स को लगाना हम सीखते हैं। जब भी लीव्स को हम मिट्टी में लगाते हैं तो उसके सामने के पार्ट को हल्का सा प्रेस करके हम मिट्टी के अंदर दबा देते हैं। पूरे लीव्स को अंदर मिट्टी के अंदर नहीं रखना है, हल्की हल्की हाथों से आप रख सकते हैं। ये देखिए कितने सारे हैं, किन किन को लगाऊं मुझे समझ में ही नहीं आ रहा है। तो कुछ सेम वैरायटी के succulents को एक साइड में लगाती हूँ। तो देखिए इस तरीके से मैंने एक डब्बा तो कंप्लीट कर लिया है, लेकिन इतने सारे अभी भी एक्स्ट्रा है, सबको शायद मैं नहीं लगा पाऊँगी क्योंकि इतना मेरे पास पॉट नहीं है। और वैसे भी बहुत सारे succulents मल्टीप्लाई हो गए क्योंकि इस बार मैंने आपके साथ ढेरों सारे succulents की कटिंग भी शेयर किया है। और सबसे अच्छी बात है इस टाइम जल्दी से कटिंग से लग भी जाते हैं और लिप्स भी ग्रो हो जाते हैं। तो ना देरी करते हुए अगर आपके पास भी ये पौधे हैं तो आप ये काम ज़रूर करें। तो आज का ब्लॉग इतना ही है, कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चैनल में पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं फ्रेंड्स।